आलिया भट के अपकमिंग फिल्म गंगो बाई कठिया वाडी को लेकर इन दिनों बज बना हुआ है माना जा रहा है कि एक्ट्रेस के फिल्मी करियर में ये फिल्म चार चंद लगाने वाली है फिल्म में आलिया की तुनला कंगना रनावत और विद्या बालन से की जा रही है आलिया ने इसे लेकर रेक किया है संजे लिला भनसाली के निर्देशर में बनी फिल्म गंगो बाई कठिया वाडी में आलिया भट एक सेक्स वरकर के रोल में है जो बाद में रेड लाइट एरिया की लिडर बन जाती है आलिया ने एक इंटर्वियू में बताया कि उन्हें इस फिल्म में कास्ट किया गया है ये बड़ी बात है एक्ट्रेस से जब पुछा गया कि उनकी तुनला कंगना रनावत और विदिया बारन से की जा रही है तो एक्ट्रेस ने कहा नहीं मैंने ऐसा कुछ नहीं सुना है आलिया भट ने आगे कहा कि हो सकता है लोगों ने कास्टिंग को लेकर सुझा दिया होगा लेकिन मुझे नहीं लगता कि किसी को इसमें पढ़ना चाहिए एक डारेक्टर जो पिछले 25 साल से निर्देशन कर रहे हैं जाहिर सी बात है कि उन्हें पता होगा कि किसे फिल्म में लीड रोल के लिए लेना चाहिए अगर किसी को लगता है कि मैं इसके लिए सही नहीं थी तो ये उनका नजरिया है पिछले दिनों आलिया भटके किर्दार गंगुबाई की कोपी करते हुए एक बच्ची का वीडियो वाइरल हुआ था जिस पर कगना रनावत भटक गई थी वीडियो वाइरल होने पर आपती जताते हुए कहा था कि एक बच्ची का इस तरह करना ठीक नहीं है बता दे कि हुसेन जेदी के किताब माफिया कुइन्स ओफ मुंबाई पर अधारित इस फिल्म में सेक्स वरकर के रोल में आलिया नजराएंगी और यह सहीं बॉली बुट की लेटेस अब्डेट्स के लिए सब्सक्राइब करें बॉली न्यूजराब